मेरा एक प्रश्न था
जी सर,
कि ध्यान के बाद, जैसे मैंने आपके साथ अभी ध्यान किया, तो आफ्टर ध्यान Soul को महसूस करने के लिए जैसे एक वाइब्रेशन एक ऊपर से नीचे की ओर आती है, तो क्या हम उसको Soul कह सकते हैं?
इसके बारे में आपको बताऊंगा, आप बैठ जाइए।
जी।
जब हम ध्यान में ही हो जाते हैं और धीरे धीरे Samadhi में डूब जाते हैं और इतना अंदर खो जाते हैं, तब वो कौन कहता है कि आप खो गए हो? वो कौन दृष्टा है, वो कौन साक्षी है उस जगह कि आप खोए हुए हो? जो देखता है वही आत्मा है, अंदर से देखता है कि आप खोए हुए हो। उनकी चेतना से फर्क पड़ जाता है कि आप खोए हुए हो। लेकिन हम जब समाधिवस्थ हो जाते हैं, कुछ पता नहीं चलता है हमारे अंदर और बाहर भी, फिर भी हम कहते हैं कि मैं खो गया था। वो कौन कहता है कि मैं खो गया था आज? वो आत्मा है। उनको जीव बोलो या आत्मा बोलो या Soul कहो या रूह कहो, जो भी नाम देना है दे दो, लाइफ फोर्स कहो, हमारे साथ वो है। जब से हम पैदा हुए तब से हमारे साथ है, हमारे अंदर है। वो हिमालय की चोट पे नहीं है, मंदिर में नहीं है, मस्जिद में नहीं है, हमारी आत्मा अंदर है। जैसे हम मछली को पूछेंगे पानी क्या है, पानी के बिना तो जी नहीं सकती है वो। मछली को तभी पता चलेगा पानी क्या है जब आप उसको बाहर निकालोगे। जब तड़पेगी, जब मरने वाली होएगी, तब बोलेगा पानी वो था। हमारे आत्मा भी वही चीज है, जब तक है अंदर तब तक हम जीते हैं। तो आत्मा हम इतनी इम्पोर्टेंट है, जो हमें जीवन देता है, वो हमारे अंदर है। उनका एहसास अंदर हो सकता है, बाहर क्यों ढूंढना है?
और एहसास हम ध्यान में ही होके ही हो सकता है ऐसे। तो बॉडी कॉन्शियसनेस चली जाएगी, इंटेलेक्ट ड्रॉप हो जाएगा, बुद्धि ड्रॉप हो जाएगी, अहंकार ड्रॉप हो जाएगा, मनस ड्रॉप हो जाएगा, तो सिर्फ कॉन्शियसनेस रहेगी, जिसको हमारे यहाँ बोलते हैं सच्चित आनंद। सब कुछ जब चला जाता है, सच्चित आनंद, वो हालत में हम पहुंच जाते हैं। वो सिर्फ ध्यान से ही होगा। तो मेरी प्रार्थना है प्रभु से कि आपको भी ये जल्द से जल्द अनुभव हो जाए और जीवन धन्य हो जाए।